इनोवेशन पब्लिक स्कूल थाना मोर्ड रंका गढ़वा छात्रावास की सुधा के साथ इंग्लिस मीडियम स्कूल नरसरी से साती तक के लिए नमांकन प्रारम सदर अस्पताल परिसर में कोटा राजस्थान से आये हुए साथ छात्र छात्राओं का निशुलक स्वास्त जांच किया गया जांचो परांथ उन्हें 14 दिनों के लिए होम कॉरिंटीन के लिए सलाह दी गई स्वास्त जांच के एक्रम में डॉक्टरों से पूछे जाने पर कहा गया कि अन्य राजियों से आ रहे मजदूरों एवं छात्र छात्राओं के स्वास्त जांच के लिए मेडिकल टीम तयार है उन्हें किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं होगी एक दिन पहले रामा साहू उचिविद्याले के प्रांगन में तिलंगाना से आए हुए 478 मजदूरों का स्वास्त परिक्षन हुआ था और आज कोटा राजिस्थान से आए हुए 60 छात्र छात्राओं का स्वास्त जांच हुआ जिसमें अभी तक कोई करोना का संदिग्ध नहीं पाया गया है यह गड़वा जीले के लिए राहत की बात है मेडिकल टीम में चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर कुलदेव चौधरी डॉक्टर राकेश रंजन गुपता डॉक्टर नितेश भारती डॉक्टर नादिया तहशीन डॉक्टर जेपी ठाकूर डॉक्टर विकास केश्री एवं MPW शामिल थे मेडिकल टीम द्वारा लोगों को सलाह दी गई है कि फिलहाल आप घर जाकर अलग एक रूम में 14 दिनों तक नियमों का पालन करते हुए घर के अंदर ही रहेंगे अगर आप किसी भी नियम को तोड़ते हैं तो विधी संगत आपके उपर कारवाई की जा सकती है इसलिए लोगों से समाजिक दूरी बनाए रखें मुँपर हमेशा मास्क का प्रयोग करें और बीच बीच में सेनिटाइजर का भी उपयोग करते रहें और जो भी आप वस्त्र या बरतन उपयोग में लाते हैं तो प्रयास करना है कि उसे दूसरा वैक्ति प्रयोग ना करें इस तरह से आपके परिवार समाज और देश हित में साकरात्म कदम होगा और निशित रूप से हमारा देश करोना मुक्त हो जाएगा इस वीच यदि शर्दी खांसी बुखार सांस लेने में कोई दिकत या किसी अस्वस्त महसूस करते हैं तो यथा सिग्र नजदी की स्वस्त केंदर से संपर्क करेंगे किसी भी परिस्थिती में आपको डरने की जरुरत नहीं है आपके साथ पूरा प्रसासन साथ है